Hey guys welcome back to Invest Mindset दोस्तों, आज हम financial freedom के बारे में बात करेंगे, यानी एक ऐसी लाइफ जहां आपको पैसों के बारे में जरा भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी। जब आप शॉपिंग मॉल या डिनर पे जाओगे तो आपको किसी भी चीज़ को ऑर्डर करने से पहले प्राइस देखने की जरूरत नहीं होगी और ना ही आपको कोई ऐसा जॉब करने की जरूरत होगी जिसे आप पसंद नहीं करते हो। आपका टाइम आपका खुद का होगा। आप दिन भर जिससे मिलना चाहते हो और जो भी काम करना चाहते हो वो कर सकोगे, उसके लिए आप फ्री रहोगे, जिसको हम रियल freedom कहते हैं। तो इस स्टेज पे हम पहुंचेंगे कैसे? दोस्तों, इसी चीज को हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे काफी डिटेल में। तो आज की वीडियो में हम finance और financial freedom की सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करेंगे, जैसे fire, fired, fat fire और दूसरे और भी कॉन्सेप्ट्स। और ये सब हम काफी सिंपल लैंग्वेज में कवर करेंगे, जिसे आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, जिसको finance की एबीसीडी भी पता नहीं होगी उसके साथ भी, यहाँ तक कि आप ये 10 साल के बच्चों के साथ भी शेयर कर सकते हो। तो ये वीडियो आपकी financial freedom की जर्नी में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको नॉलेज, मोटिवेशन और डायरेक्शन तीनों मिलेगा। इस बात की मेरी गारंटी है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों अगर आपने इसे नहीं देखा तो शायद आप रैट रेस में फंसे रह जाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब भी मैं इन्वेस्टमेंट की बातें करता हूँ अपने किसी फ्रेंड से, या अगर आप भी कभी ये टॉपिक डिस्कस करते होगे, तो हमें दो टाइप के लोग मिलते हैं। एक वो जो ये कहेंगे कि हमें एक ही लाइफ मिलती है और ये जवानी भी हमें एक ही बार मिलती है, तो हमें अभी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए और फ्यूचर के बारे में इतना सोचना नहीं चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे कि आपको अपने retirement और अपने बच्चों के बारे में सोचना चाहिए कि आप 50-60 साल की एज में क्या करोगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो उसके लिए आपको अभी कम पैसे खर्चा करके सेविंग्स करना चाहिए ताकि आप फ्यूचर में एंजॉय कर सको, जिसके लिए आपको अपने प्रेजेंट को पूरी तरह सेक्रीफाइस करना चाहिए। तो यहाँ पे हम सुने किसकी, कौन सही है? तो जब मैं इन दोनों टाइप के लोगों से थोड़ा डिटेल में बात करता हूँ तो मुझे ये पता चलता है कि जो पहले टाइप के लोग हैं जो लाइफ को अभी एंजॉय कर रहे हैं, तो उनके दिल में भी एक डर होता है फ्यूचर को लेके कि वो फ्यूचर में क्या करेंगे। तो एक्चुअली में वो उससे बच के भागने की कोशिश करते हैं पार्टीज और वेकेशन से। लेकिन बहुत ही जल्द यानी 30s में ही उन लोगों को रियलाइज हो जाता है कि हमें retirement के बारे में और फ्यूचर के बारे में सोचना चाहिए। तो जब हम retirement का सोचते हैं तो हम अक्सर वो ओल्ड एज वाले अंकल इमेजिन करते हैं जो 70 साल की एज में गार्डन में वॉक कर रहे होते, जो ज़्यादा मीठा नहीं खा सकते क्योंकि डायबिटीज़ का डर होता है, ज़्यादा तेज़ नहीं चल सकते क्योंकि हार्ट प्रॉब्लम्स है, ज़्यादा टाइम बैठ नहीं सकते क्योंकि घुटने का और कमर का दर्द है। मतलब आपको 60-70 साल की एज तक जॉब करना है, तब जाके आप लाइफ के आगे के 10-20 साल बिना काम के एंजॉय कर सकते हो। यानी ये हमारा ट्रेडिशनल retirement ऑप्शन है। तो इसमें सिर्फ एक ही चीज़ अच्छी है कि एटलीस्ट आप कुछ ना कुछ सेव करके रख लेते हो अपने फ्यूचर के लिए, जो आपको कभी ना कभी काम आ जाएगा। लेकिन बुरी चीज़ ये है कि ये अंधेरे में तीर मारने वाली स्ट्रेटेजी होती है कि जितना सेव कर सकते हो कर लो और जितने टाइम के लिए आप कमा सकते हो कमा लो, फिर बाकी ऊपर वाले के भरोसे।
क्योंकि यहाँ पे आप कोई गोल अमाउंट सेट नहीं करते हो, आप उसे कैसे achieve करोगे ये कोई भी स्ट्रेटेजी होती नहीं है। और इसीलिए मेजोरिटी लोग सीरियसली अपने retirement के लिए इन्वेस्टिंग करते नहीं है, क्योंकि उनके सामने एक गोल होता ही नहीं है। और काफ़ी बार लोग अपनी इन्वेस्टिंग पोस्टपोन भी कर लेते कि चलो इसे हम बाद में देख लेंगे। और इसीलिए लोग ज़िंदगी भर काम करते रह जाते और फिर लाइफ के आखिर में उन्हें बहुत सारे रिग्रेट्स होते कि उन्होंने पूरी तरह लाइफ को एंजॉय नहीं किया। तो यही प्रॉब्लम का सोल्यूशन हमें FIRE स्ट्रेटेजी से मिलता है, जहां हमारे सामने एक गोल एकदम क्लियर होता है और स्ट्रेटेजी भी। क्योंकि दोस्तों जब भी हम FINANCIAL FREEDOM के बारे में सोचते तो हमें तीन बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन के आंसर ढूंढने होते। सबसे पहला है कि आपको कितना पैसा सेव करना है, फिर दूसरा ये कि वो अमाउंट तक हम पहुंचेंगे कैसे, क्योंकि वो यूजुअली एक बहुत बड़ी कीमत होती है, और फिर तीसरा उसको हम कहाँ इन्वेस्ट करेंगे। तो ये तीन काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है जिसके आंसर लोग ढूंढ नहीं पाते और इसीलिए मेजोरिटी लोग यहाँ पे कंफ्यूज होके शुरू होने से पहले ही गिव अप कर देते। लेकिन दोस्तों अब आपको ये तीनों क्वेश्चन का आंसर काफ़ी क्लियरली मिलने वाला है, जिससे आपकी FINANCIAL FREEDOM की जर्नी काफ़ी स्मूथ हो जाएगी। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना ताकि मुझे पता चल सके कि आप तक वैल्यू पहुंच रही है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूल जाना ताकि आपसे कोई वैल्यूएबल वीडियोस मिस ना हो जाए। और दोस्तों कुछ लोगों के हमें मैसेजेस आ रहे थे कि उन्होंने हमारे कोर्स के early बर्ड discount को पिछले हफ्ते मिस कर दिया था, तो हाई डिमांड की वजह से हमने ये early बर्ड discount को एक्सटेंड किया है इस हफ्ते के लिए। तो जो भी मेरे इस पहले stock market के कोर्स के लिए इंटरेस्टेड है, जिसमें मैं काफ़ी सारी चीज़ें सिखाने वाला हूँ, बेसिक्स ऑफ stock market से लेके एक अच्छा stock पोर्टफोलियो कैसे बनाए और इसके बीच में आपको जो भी चीज़ें सीखना ज़रूरी है वो सब कुछ, तो ये एक बिगिनर टू प्रो लेवल का कोर्स होगा, तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगले हफ्ते की वीडियो में हम इसका नेक्स्ट स्टेप बताएंगे कि आपको ये कहाँ और कैसे मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इस FIRE और FIRED स्ट्रेटेजी को डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगले हफ्ते हम ये समझेंगे कि उस अमाउंट को आप सेव कैसे करोगे। तो सबसे पहले हम ये समझते कि हमें कितना अमाउंट चाहिए FINANCIAL FREEDOM achieve करने के लिए, क्योंकि ये चीज़ मैंने हमेशा नोटिस की है कि लोग इसका सही आंसर कभी पता लगा नहीं पाते। अगर आप किसी भी इंसान से पूछो कि उसे कितने पैसे चाहिए होंगे FINANCIAL FREEDOM के लिए, तो लोग हमेशा कोई बड़ा अमाउंट रैंडमली चूज करेंगे। जैसे कोई लोग कहेंगे पाँच करोड़, या कोई कहेगा कि फ्यूचर में महंगाई बढ़ सकती है तो चलो दस करोड़ ले लो। फिर लोग कंफ्यूज होके कहेंगे कि ये भी कभी फ्यूचर में ख़त्म हो जाएगा तो हमें और ज़्यादा काम करना पड़ेगा, और इसीलिए लोग अक्सर लाइफ टाइम काम करते रह जाते। तो इस कंफ्यूजन का रीज़न ये है कि हम फ्यूचर को लेके कभी श्योर नहीं हो सकते, फ्यूचर में क्या होगा ये किसी को नहीं पता है, और इसीलिए लोग अपना गोल अमाउंट ही एस्टिमेट नहीं कर पाते, तो उसे achieve करना तो एक बहुत ही दूर की बात है। और शायद इसी वजह से हम इंडियन सेविंग्स तो कर लेते, लेकिन फिर भी हम फाइनेंशियली independent या रिच नहीं होते, क्योंकि हमारे पैसे बैंक के सेविंग्स अकाउंट में या एफडी में रह जाते, या लोग कहीं भी पैसा इन्वेस्ट कर देते जहां उन्हें ज़्यादा प्रॉफिट मिलने का चांस लगता है, लेकिन अल्टीमेटली लोगों को वहां से लॉस मिल जाता है। तो दोस्तों आपको कितना अमाउंट चाहिए उसके लिए मैं आप लोगों को काफ़ी सिंपल आंसर देता हूँ।
आपका फिलहाल जितना भी खर्चा होता है, आपकी पूरी फैमिली का हर एक एक्सपेंस, अगर आपको उतना अमाउंट बिना काम किए मिल जाए तो आपको काम करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। आपका टाइम फ्री होगा, जिसका मतलब है आप फाइनेंशियली फ्री हो जाओगे। तो मान लो कोई इंसान मुंबई जैसे महंगे शहर में रहता है तो हो सकता है कि उसका मंथली खर्चा अस्सी हज़ार रुपये का हो, यानी दस लाख रुपया साल का। या फिर अगर कोई इंसान किसी छोटे गांव में रहता है तो हो सकता है कि उसके पूरे साल के एक्सपेंसेस दो तीन लाख रुपए में कवर हो जाए। तो आपका खर्चा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन ये स्ट्रेटेजी हर किसी के लिए काम करेगी। तो यहाँ पे इस वीडियो के लिए मैं एक सिंपल नंबर लेता हूँ जो है thirty three thousand per month, जो साल का होता है ऑलमोस्ट चार लाख रुपया। तो अब हम ये FIRE स्ट्रेटेजी को समझ लेते हैं। FIRE यानी financial independence and retire early. इस कॉन्सेप्ट को यूएस के एक फाइनेंशियल प्लानर ने, जिसका नाम है विलियम बेगन, उसने इन्वेंट किया था। तो इन्होंने काफ़ी सारी रिसर्च के बाद और काफ़ी सारे कंप्यूटर सिमुलेशंस और सिनारियोज को एनालाइज करने के बाद ये कंक्लूड किया कि अगर आप अपने सालाना खर्चे का 25 गुना अमाउंट सेव करके इन्वेस्ट कर लेते हो ऐसी जगह पे जहां आपको 4% का रिटर्न मिलता है, तो फिर आपको लाइफ में कभी काम करने की जरूरत होगी नहीं। अब इसका मतलब ये है कि अगर आपका मंथली खर्चा थर्टी थ्री थाउजेंड है, मतलब साल का 4 लाख रुपया, तो अगर आपको हर साल 4 लाख का प्रॉफिट अपने इन्वेस्ट किए हुए पैसों से मिल जाता है बिना काम किए, तो आपको पैसों की टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी। और ये 4 लाख रुपए हमारे सेव किए हुए पैसों का 4% होगा। मतलब अगर ये 4 लाख 4% हुआ तो 100% कितना होगा, यानी आपको टोटल कितना पैसा जमा करके रखना है, तो वो है 1 करोड़। तो ये वो टारगेट है जिसे आपको सेव करना है early financial freedom के लिए FIRE स्ट्रेटेजी के हिसाब से। अब ये 1 करोड़ का पोर्टफोलियो सुन के आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कैसे पॉसिबल है, इतने पैसे जमा कैसे होंगे, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए हम ये स्ट्रेटेजी को समझ लेते हैं। तो इस FIRE स्ट्रेटेजी का बेसिक rule ये है कि आपको अपने ईयरली एक्सपेंस का 25 गुना सेव करके रखना है, जो ये केस में 4 लैक्स मल्टीप्लाइड बाय 25 तो वो होता है 1 करोड़। तो जब आप 1 करोड़ का पोर्टफोलियो बना लोगे और उसे ऐसी जगह इन्वेस्ट कर दोगे जहां से आपको 4% का रिटर्न मिले, तो एक साल बाद आपको अपने इन्वेस्टेड अमाउंट पे यानी 1 करोड़ पे 4% का रिटर्न मिलेगा, जो 4 लैक्स का होगा, जिसे आप विड्रॉ करके अपने यूज में लोगे। फिर अगले साल वापस आपका इन्वेस्टमेंट ग्रो होगा। जैसे अगर आपने ये पूरा पैसा किसी सेविंग्स अकाउंट में इन्वेस्ट किया तो india में आपको 4% तो यूं ही मिल जाता है। तो अगले साल आपको वापस 4 लाख रुपीस का प्रॉफिट होगा, जिसे आप अगले साल वापस विड्रॉ करके अपने यूज के लिए ले सकते हो। और फिर इसी तरह ये प्रोसेस चलता रहेगा और आपको कभी काम करने की जरूरत होगी नहीं। तो इसे हम 4% rule कहते हैं। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इसमें आप काफ़ी जल्दी financial freedom achieve कर सकते हो, क्योंकि अगर हम ट्रेडिशनल retirement ऑप्शन की बात करें तो उसमें हमें पता नहीं होता है कि हमें कितना सेव करना है और फिर उन पैसों को हमें कैसे यूज़ करना है। लेकिन यहाँ पे आपके पास टारगेट भी है और विड्रॉ करने की स्ट्रेटेजी भी। लेकिन दोस्तों इस स्ट्रेटेजी में भी कुछ प्रॉब्लम्स है। सबसे पहले तो ये कि ये विड्रॉ करने वाला फंडा बहुत ही रिस्की है। इसमें आपके सेव किए हुए कीमती कैपिटल के बिल्कुल जीरो होने का डर होता है। मतलब retirement के कुछ सालों बाद ऐसा भी हो सकता है कि आपका पोर्टफोलियो बिल्कुल जीरो हो गया है। अब आप कहोगे कि ये कैसे हो सकता है, इतना बड़ा अमाउंट हमारा जीरो कैसे हो सकता है, और अगर जीरो हो सकता है तो फिर ये 4% safe withdrawal rate कैसे हुआ। तो इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
मान लो आपका सालाना खर्चा वही चार लाख रुपए का है और काफ़ी सालों तक आपने सेविंग्स की और उसे stocks के पोर्टफोलियो में या म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट किया और फाइनली आपका टोटल पोर्टफोलियो ग्रो होके एक करोड़ रुपए का हो जाता है। और जैसे ही ऐसा होता है तो आप खुशी से अपने जॉब को छोड़ देते हो और दूसरी सिटी में घूमने निकल जाते हो। लेकिन अगले ही साल market क्रैश हो जाता है और फिफ्टी परसेंट से गिर जाता है। लेकिन आप टेंशन नहीं ले रहे हो क्योंकि आपको पता है कि ये market फिर से रिकवर कर लेगा और आपका पोर्टफोलियो वापस ऊपर चला जाएगा। तो आपका पोर्टफोलियो फिलहाल फिफ्टी परसेंट डाउन है, लेकिन आपकी FIRE स्ट्रेटेजी के हिसाब से आप अपना उस साल का चार लाख रुपए विड्रॉ कर लेते हो, तो तब आपका बैलेंस सिर्फ फोर्टी सिक्स लैक्स का रह जाएगा, क्योंकि एक करोड़ से फिफ्टी परसेंट डाउन मतलब आपका पोर्टफोलियो फिफ्टी लैक्स पे रहेगा और उसमें से आप अपने खर्चे के लिए चार लाख रुपए निकालोगे तो आपके पास fifty minus four, forty six lakhs बचेंगे। और जब market वापस से सेम लेवल पर आता है तो अब अगर आपके पास देखा जाए तो आपके पास एक करोड़ माइनस चार लाख यानी नाइन्टी सिक्स लैक्स होने चाहिए, लेकिन अब हमारे पास सिर्फ नाइन्टी टू लैक्स रहेंगे, यानी आपको चार लाख रुपए का लॉस होगा। चार लाख तो हमने विड्रॉ किए ही थे, प्लस चार लाख का एक्स्ट्रा लॉस होगा क्योंकि हमने गलत टाइम पे पैसा विड्रॉ किया। क्योंकि दोस्तों जब हमारा पोर्टफोलियो फिफ्टी परसेंट लॉस में होता है तो उस टाइम पे हर एक रुपया विड्रॉ करने का मतलब ये होता है कि आपने अपने ओरिजिनल पोर्टफोलियो पे दो रुपया विड्रॉ किया, तो चार लाख विड्रॉ करने पे आपको चार लाख रुपए का एक्स्ट्रा लॉस होगा। क्योंकि जब market फिफ्टी परसेंट लॉस में था तब आपने लॉस को बुक कर दिया था। अगर आप नहीं सेल करते और फिर market रिकवर कर लेता तो आपका लॉस नहीं होता, लेकिन क्योंकि इस FIRE स्ट्रेटेजी के हिसाब से हमें विड्रॉ करना ही पड़ता है तो आपको बैड market में भी लॉस बुक करना पड़ेगा और पैसों को विड्रॉ करना पड़ेगा, जिससे आपका 25 टाइम्स का जो बैलेंस है वो कम हो जाएगा। तो ये काफ़ी डेंजरस सिचुएशन है, क्योंकि अगर market कभी ज़्यादा टाइम तक रिसेशन में रहा तो आपका पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका 25 टाइम्स का जो बैलेंस है वो बिगड़ जाएगा और लॉन्ग टर्म में आप जीरो पे पहुंच जाओगे, जैसे हम इस फोटो में देख सकते हैं। और ये ऐसे टाइम पे जीरो होगा जब आप काफ़ी ज़्यादा बूढ़े हो चुके होगे और आपकी काम करने की शायद कैपेसिटी ना हो। और इसीलिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये FIRE कम्युनिटी के लोगों ने एक मॉडिफाइड FIRE स्ट्रेटेजी बनाई जिसका नाम है फैट FIRE. तो अब हम ये समझते कि ये फैट FIRE क्या होता है। तो जैसा पहले हम FIRE स्ट्रेटेजी के हिसाब से अपना सालाना खर्चे का 25 टाइम्स सेव करते थे, लेकिन अब हमने वो अमाउंट मोटा कर दिया है, यानी डबल, यानी अब हमें अपने ईयरली एक्सपेंस का 25 नहीं बल्कि 50 टाइम सेव करना है, जिसकी वजह से आप अपने एक्सपेंस को डबल कर सकते हो। या फिर अगर market कभी क्रैश भी होता है और उस टाइम पे भी आप विड्रॉ करते हो तो आपके पोर्टफोलियो के जीरो होने के चांसेस बहुत ही कम हो गए। तो बेसिकली अगर आप अपने एक्सपेंसेस डबल नहीं भी करते हो तो ये एक्स्ट्रा अमाउंट एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी की तरह काम करता है। तो अभी तक पूरी दुनिया में ये FIRE और फैट FIRE को FINANCIAL FREEDOM के लिए सबसे बेस्ट प्लान माना जाता है, लेकिन इसमें भी यानी इस फैट FIRE में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है जिसका सोल्यूशन वो FIRE कम्युनिटी के लोग अभी तक निकाल नहीं पाए।
सबसे पहला है इन्फ्लेशन। यहाँ पे ये माना जाता है कि फ्यूचर में इन्फ्लेशन हमेशा सेम होगा। जैसे india का एवरेज इन्फ्लेशन सात आठ परसेंट का है, लेकिन 2010-11 के टाइम पे ये 10 परसेंट का हो गया था। और रिसेंटली जब कोविड आया था, जिसकी वजह से आरबीआई ने बहुत सारे नोट्स प्रिंट किए थे, तो ऐसे इवेंट्स अगर फ्यूचर में होते तो उससे गवर्नमेंट को काफ़ी ज़्यादा नोट्स प्रिंट करना होगा, जिससे इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। तो उस टाइम पे अगर महंगाई बढ़ती है तो आपको ज़्यादा अमाउंट विड्रॉ करना होगा। और अगर इन्फ्लेशन अपने एवरेज से सिर्फ दो तीन परसेंट एक्स्ट्रा रहा काफ़ी लंबे टाइम तक, तो इससे भी आपके वही कैपिटल के ज़ीरो होने का डर होता है, जैसा हमें FIRE स्ट्रेटेजी में था। फिर दूसरी प्रॉब्लम यह है कि आपको अपने इन्वेस्ट किए हुए पैसों को विड्रॉ करना पड़ता है, और अगर आप stocks में या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो तो यहाँ पे आप मिस्टर market पे डिपेंड होते हो। मिस्टर market मतलब stock के जो प्राइस फ्लक्चुएशन होते हैं उस पे, और ये एक बहुत ही डिफिकल्ट गेम है क्योंकि market कभी ऊपर होता है तो कभी नीचे, तो आप पीसफुली अपना retirement एंजॉय नहीं कर पाओगे। फिर तीसरी प्रॉब्लम ये है कि हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रही है, मतलब लोग ज़्यादा जी रहे हैं तो फ्यूचर में ज़्यादा मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे या फिर बच्चों की शादी और फ्यूचर में उनके एजुकेशन के एक्सपेंसेस, ये सब और ज़्यादा स्पीड में ग्रो होते रहेंगे। तो ऐसे एक्सपेंसेस आप फैट FIRE स्ट्रेटेजी से भी कवर नहीं कर पाओगे। और फाइनली सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे हिसाब से ये है कि इस स्ट्रेटेजी के हिसाब से, यानी FIRE और फैट FIRE दोनों, इन दोनों के हिसाब से आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वहीं के वहीं रहता है, आप मिडिल क्लास ही रहोगे, आप इससे रिच नहीं बन सकते। तो दोस्तों इन सब प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन क्या है? क्या हमारे पास कोई ऐसी स्ट्रेटेजी है जिससे हम एक्चुअली में बिना किसी टेंशन के लाइफ को एंजॉय करते हुए अमीर बन सके? तो दोस्तों इसका आंसर है FIRED, financial independence and retire early with dividends. अब इस स्ट्रेटेजी को मैं खुद फॉलो कर रहा हूँ और इसके बारे में आपको पूरे इंटरनेट पे कहीं पे भी इंफॉर्मेशन मिलेगी नहीं, क्योंकि ये किसी भी बुक में या कहीं पे भी नहीं है। ये मेरी काफ़ी सालों की रिसर्च और इतनी सारी जो मैंने बुक्स रीड की है, ये उसके बेसिस पे मैंने बनाई है। तो इस FIRED स्ट्रेटेजी में dividend एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, लेकिन ये dividend एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है कि stock market से आपको ऐसा कुछ मिलता भी है। और जिन गिने चुने लोगों को ये पता भी होता है तो उनको यही लगता है कि ये dividend एक बहुत ही छोटा अमाउंट होता है। यूजुअली आपको stock से सिर्फ एक परसेंट का dividend मिलता है, तो उससे हमारा क्या होगा? तो अब हम इस FIRED स्ट्रेटेजी के मैजिक को समझते हैं। तो इस स्ट्रेटेजी के हिसाब से हमें अपने ईयरली एक्सपेंस का सौ गुना अमाउंट सेव करना है, और जब आप ऐसा कर लेते हो तो फिर जो एक परसेंट का dividend आपको stock से मिलता है, सिर्फ वही आपके पूरे ईयरली एक्सपेंस को कवर कर लेगा। अब यहाँ पे हम एक एग्जांपल लेते हैं इसे और डिटेल में समझने के लिए। तो FIRE स्ट्रेटेजी के हिसाब से आपके चार लाख का ईयरली एक्सपेंस के हिसाब से 25 सेव किया हुआ अमाउंट एक करोड़ का होता है, जिसका 4% आप यूज करते हो, तो ये 4% safe withdrawal strategy है। फैट FIRE स्ट्रेटेजी के हिसाब से आप अपने ईयरली एक्सपेंस का 50 टाइम्स अमाउंट सेव करते हो, यानी चार लाख रुपए का ईयरली एक्सपेंस के हिसाब से आप दो करोड़ सेव करते हो।
तो उसका सिर्फ दो परसेंट ही विड्रॉ करके आपका ईयरली एक्सपेंस कवर हो जाएगा। तो जब आप पचास की जगह पे सौ गुना सेव करते हो, यानी चार लाख रुपए अगर आपका खर्चा है तो आप चार करोड़ सेव करते हो, तो सिर्फ एक परसेंट का dividend ही आपके पूरे साल के एक्सपेंस के लिए काफ़ी होगा। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो एक परसेंट का dividend हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब आपके मन में सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि ये चार करोड़ यानी इतना बड़ा अमाउंट हम सेव करेंगे कैसे? ये तो बिल्कुल इम्पॉसिबल है। अपने ईयरली एक्सपेंस का सौ गुना कौन सेव कर सकता है और कैसे? तो दोस्तों आप लोगों से मैं कहता हूँ कि ये अमाउंट बिल्कुल पॉसिबल है और उसको समझाने के लिए मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछता हूँ जिसका आंसर आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके देना। तो क्वेश्चन ये है कि मान लो एक पॉन्ड है, यानी एक छोटा सा तालाब, जिसमें आपने एक बीज डाला है एक फ्लावर को ग्रो करने के लिए। अगले दिन एक बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर वहां से ग्रो होता है और उस फ्लावर की खास बात यह है कि ये हर रोज डबल होता है, यानी अगले दिन वो एक से दो हो जाएगा और उसके अगले दिन वो दो से चार हो जाएगा और इसी तरह वो डबल होता रहेगा। तो क्वेश्चन ये है कि अगर इस पूरे पॉन्ड को फ्लावर से पूरी तरह कवर होने में एग्जैक्टली एक साल लगता है तो इस पॉन्ड का हाफ एरिया फ्लावर से कवर होने में कितना टाइम लगेगा? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताओ। अगले वीडियो में मैं आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर दूंगा और फिर उस आंसर की हेल्प से हम अपनी financial freedom की जर्नी का सबसे बड़ा सीक्रेट का पता लगाएंगे, जिसे जान के आपके होश उड़ जाएंगे। क्योंकि जब आपने वो चीज़ समझ ली तो आपको ऐसा मोटिवेशन मिलेगा कि आप भी वॉरेन बफेट वाली लाइन कहोगे कि I always knew I was going to get rich, I don't think I ever doubted it for a minute. मतलब आप भी काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाओगे वॉरेन बफेट की तरह कि आप अमीर बनोगे ही। तो अगला वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, उसे मिस मत कर देना। तो इसीलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूल जाना ताकि आपसे कोई इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस ना हो जाए। और कोर्स के early बर्ड discount की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने मिला तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.